हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। मैं अवधेश दीक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। So this is lecture number three of percentage. I hope आपने लास्ट के दो लेक्चर्स देखे होंगे, अगर नहीं देखे तो पहले उनको देखो, फिर इस पर आगे प्रोसीड करना, ठीक है। सो शेड्यूल जो है हमारे इस बैच का चल रहा है, या ये जो वीडियोस आपको मिल रही हैं Monday, Wednesday, Friday morning at nine A M. बात करें क्वेश्चंस की पीडीएफ की, तो वो आपको Dixit Sir के नाम से, जो चैनल का नाम है उसी नाम से हमारा एक Telegram Channel है, वहां पर मिल जाएंगी, वहां देख लेंगे। और एल एस एस जरूर करिए, L S S is like, share and subscribe. Share करना है अपने खास मित्रों के साथ जो जिगरी यार है, ठीक है। चलिए तो सेशन की शुरुआत करते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप पर, that is type number five, no change. आराम से समझेंगे। इस सेशन में हम तीन टाइप्स को कवर करेंगे। ये तीनों टाइप्स इंटरलिंक्ड हैं। जैसे कभी भी अगर दो चीजों को मल्टीप्लाई करने पर कोई तीसरी चीज आती है, जैसे मैंने कहा ए इंटू में बी बराबर सी, जहां पर भी ऐसा होगा वहां पर ये कंसेप्ट लगेगा। जो तीन टाइप है, टाइप फाइव, टाइप सिक्स, टाइप सेवन, तीनों इसी पर बेस्ड है, ठीक है। अब सर ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पर कोई तीसरी चीज आती हो? तो पहला हो गया भाई लेंथ इंटू में ब्रेड्थ बराबर एरिया, है ना, लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल। इसी तरीके से एरिया इंटू में हाइट क्या हो जाता है, वॉल्यूम। स्पीड इंटू में time is equal to distance हो जाता है। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से सेल इंटू में प्राइस, मतलब मान लो मैं किसी चीज को बेच रहा हूं, ठीक है, मेरी कितनी सेल हुई, कितनी टिकट मैंने जैसे बेची, इंटू में एक टिकट का price is equal to revenue, कितना पैसा मुझे प्राप्त हुआ। इसी तरीके से प्राइस इंटू में कंजम्पशन, सॉरी प्राइस इंटू में consumption is equal to expenditure, मतलब कि मैं कितने मूल्य की चीज खा रहा हूं, मैं कितने किलो या जो भी उसमें नापा जाता है, फॉर एग्जांपल प्राइस पेट्रोल का या डीजल का इंटू में उसका हम कितना खपत कर रहे हैं बराबर हमारा खर्चा। ऐसे जितनी भी चीजें होंगी जहां दो चीज को मल्टीप्लाई करने पर तीसरी चीज आ जाए, वहां पर हम इस कंसेप्ट को लगा सकते हैं। सर लेकिन, लेकिन अगर मान लो ऐसा कभी हो, कोई चीज पहले इतनी थी, मतलब पहले साल वो दस परसेंट बढ़ गई, अगले साल बीस परसेंट बढ़ गई, तो क्या हम ये कंसेप्ट वहां भी लगा सकते हैं? लगा सकते हैं। मल्टीप्लाई हो रही है ना दो चीजें, यहां पर दो चीजें मल्टीप्लाई हो रही हैं, तो ये एक तरीके से हमारा सक्सेसिव वाला ही टाइप रहेगा, ठीक है। तो ये टाइप तो आप समझ गए किस टाइप का रहेगा। इसमें तीन टाइप के सवाल बनते हैं। कितने टाइप के? तीन टाइप के सवाल बनते हैं। कौन कौन से? पहला केस है ये जो है नो चेंज, मतलब वो कहेगा इनमें से कोई एक इतने प्रतिशत बदल गया, इनमें से कोई एक, तो बताओ दूसरे को कितना बदले कि ये बिल्कुल ना बदले। अगला टाइप जो हम देखेंगे कि भाई ये इतना बदल गया, ये इतना बदल गया, तो बताओ ये कितना बदलेगा। लास्ट टाइप आएगा जिसमें ये और ये, मतलब इन दोनों में से कोई एक, और यहाँ पर ये, ये दोनों बदले जाएंगे और पूछेगा बताओ ये कितना बदलेगा। बात क्लियर है? ठीक है, अब आ जाते हैं, अब हम सवालों को आराम से समझते हैं। कह रहा price of rice is increased by 25%, by what percentage consumption should be decreased so that there is no change in its expenditure. सवाल को समझो, सवाल कह रहा है कि मेरा जो चावल का जो प्राइस है वो 25% से बढ़ गया, तो मैं उसकी खपत को कितने प्रतिशत से कम कर लूं कि मेरा जो खर्चा पहले हो रहा था वही खर्चा अब हो, यानी खर्चे में कोई बदलाव ना आए। पहला तरीका जो आपको बिल्कुल यूज नहीं करना है, किताबों में आपको मिल जाएगा, that is x upon hundred plus minus x into में हंड्रेड। जितने भी फॉर्मूले हैं वो कम से कम याद रखने हैं, ठीक है, कंसेप्ट को पकड़ेंगे तो आप यहाँ पर रखना चाहें फॉर्मूला, वैसे याद नहीं रखना, बस पहली बार मैं बता दे रहा हूं, ये यूज नहीं करना है। तो 25 अपॉन इंक्रीज होगा तो प्लस यूज करोगे, डिक्रीज होगा तो माइनस, वैसे आपको यूज करना ही नहीं है, ठीक है। तो 100 अपॉन 100 प्लस 25 यानी 125 इंटू में 100, तो फॉर्मूला है कितना यूज कर दिया, लगा दिया बस 25 अपॉन 125, ये हो गया आपका 1 बाई फाइव, फाइव इंटू में 100 एंड 20% आंसर आ जाएगा। क्लियर है? आगे दूसरा मेथड, ये समझना इंपॉर्टेंट है कि जो भी हम देखेंगे फाइनल मेथड वो हुआ किस प्रकार से। जैसे मान लो प्राइस इनटू में कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर होता है, ये मान नहीं रहे, ये तो फॉर्मूला होता ही है, ठीक है। कितना प्राइस है इनटू में कितना खपत हो रही है बराबर खर्चा। मान लो कि चावल का प्राइस 100 था, पहली क्लास में ही हमने बात करी थी कि percentage चेंज की जो बात होती है, जब भी प्रतिशत बदलाव की बात होती है तो आपको ये देखने की आवश्यकता नहीं है कि पहले कितना था और बाद में कितना है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं चाहिए, हमें चाहिए रेशियो, अनुपात। याद करो बोला था नहीं बोला था, कोई चीज 100 से 125 हो रही है, 200 से 250 हो रही है, बात एक ही है क्योंकि रेशियो सेम है, हमें एग्जैक्ट प्राइस नहीं चाहिए, क्या पता प्राइस 10 ही रुपए रहा हो, है ना, लेकिन प्रतिशत का बदलाव उतना ही रहेगा जो यहाँ पे दिया हुआ है। तो प्राइस मान लो 100 था, मैं 1 किलो खाता था तो कितना खर्चा होता था 100। बाद में क्या हुआ कि प्राइस जो है वो 25% बढ़ गया तो 100 से 125 हो गया। मेन बात है रेशियो हमें देखना, इसलिए आप प्राइस कुछ भी मान सकते हो, ठीक है। तो अब आप ये बताओ खपत में क्या चेंज करें कि अभी भी खर्चा 100 हो, ये है इस सवाल का एक्चुअल मतलब। तो आप कहोगे सर देखो हमें आंसर 100 लाना है तो हम यहाँ पर 100 लिख देते हैं, है ना, और 125 को हटाना है तो 125 नीचे लिख देते हैं। तो अब सही है ना। इसका मतलब ये हुआ कि अगर वो पहले 1 किलो खाता था तो अब 100 अपॉन 125 के जी खाएगा। काटा पीटी हो जा रही है, 25 से गए 4 बार, 25 से गए 5 बार, ठीक है। तो कोई चीज मतलब मैं पहले एक खा रहा था, चलिए मैं यहाँ लिख देता हूँ, एक खा रहा था, अब फोर बाई फाइव खा रहा है, तो बताइए कितने परसेंट की कमी हो रही है? सर सही नहीं लग रहा, तो मैंने क्या बताया, मैंने कहा आपको हमेशा रेशियो देखना, एग्जैक्ट वैल्यू का क्या करोगे, इस फाइव को यहाँ ले आओ, मतलब दोनों तरफ फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी पांच से चार पहुंचना है। पांच से चार हो गई कोई चीज, कोई चीज पांच से चार हो गई, डिवाइड नहीं है, पांच से चार हो रही है, तो एक की कमी कर रहे हैं, कितने पर, पांच पर, तो सौ पर कितना, बीस परसेंट, सौ पर कितना, बीस परसेंट, वही बीस परसेंट यहाँ आ रहा था। अब ये लग रहा होगा यार ये कितनी लंबी चौड़ी कहानी चल रही है, कुछ नहीं है। फिर से लास्ट, कोई सौ रुपए की चीज थी, एक केजी खा रहे थे, सौ खर्च हो रहा था, सौ से एक सौ पच्चीस हो गई, तो बताओ यहाँ क्या लिखें कि अभी भी सौ आए, तो आपने कहा सर सौ बटा एक सौ पच्चीस लिख दो। यहां से यहां आ रहे हैं तो ये पच्चीस से गया चार, ये पच्चीस से गया पांच, तो एक अनुपात चार बटे पांच, तो पांच से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया, या इस पांच को यहां ले आए, बात एक ही है, पांच से चार पे जाना है, बात खत्म। ये हो गया दूसरा मेथड। कुछ चीजें समझ में आई कि हो क्या रहा है। अब आ जाइए फाइनल, जो हम एग्जाम में इस्तेमाल कर रहे होंगे, ध्यान से समझना, लॉजिक ये समझा दिए। कोई चीज अगर पच्चीस प्रतिशत से बढ़ जाती है, इसका मतलब पच्चीस परसेंट का मतलब होता है वन बाई फोर, है ना, तो यानी वो चीज चार से एक बढ़कर पांच हो गई, मुझे वापस आना है, तो भाई यहां पहुंच गए थे ना, आ जाओ वापस। तो यानी पांच से चार करना है, तो यहां से आना है, कहां से आना है, यहां से आना है, तो कमी इसी के ऊपर तो करनी है, तो वन बाई फाइव इंटू में हंड्रेड, यानी ट्वेंटी परसेंट की कमी। बात सही है या नहीं है, हाँ ना बताइए। बिल्कुल सही है। लास्ट इंपॉर्टेंट बात, जैसे उसने यहां पर क्या कहा है, प्राइस ऑफ राइस जो है बढ़ा है, ठीक है, तो बताइए कंजम्पशन को कितना कम करें। याद रखना कई बार आपको सवाल मिलेंगे, मैं अभी पहले ही बता दे रहा हूं, शत प्रतिशत, क्योंकि मैंने देख लिए, आप देखेंगे काफी टाइम से ऐसा ही कर रहा है, एग्जामिनर घुमाता है किस तरीके से। जैसे इसका आंसर आया बीस परसेंट, बीस परसेंट क्या, बीस परसेंट डिक्रीज। एग्जामिनर सवाल में क्या कहेगा, डाउन साइन है मतलब डिक्रीज। एग्जामिनर कई बार सवाल में क्या करता है, वो ये नहीं देगा, वो कहेगा बताइए कि खपत में क्या किया जाए, तो पहला ऑप्शन देगा ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज। अब हमारा आंसर आया ट्वेंटी परसेंट, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी होती है कि बच्चे इसको टिक कर देते हैं, तो खासकर फ्रेशर जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं एग्जाम, मॉक टेस्ट कम लगा के आए उनकी ये गलती होगी, अरे इंक्रीज डिक्रीज तो देखे ही नहीं हो, तो डी था करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल, ठीक है। तो अब आ जाते हैं एक और मुद्दे की बात पर, इसको मैं टाइम एंड वर्क में फिर से पकड़वाऊंगा आपसे, ठीक है, रेशियो में भी डिस्कस करेंगे। जब ए इंटू बी बराबर सी होता है, कनेक्ट करते चलिएगा, जब भी दो चीजों को मल्टीप्लाई करने पर कोई तीसरी चीज आती है तो ये दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, इनवर्सली, मतलब समानुपात होते हैं, विक्रमानुपात होते हैं। तो आप कहोगे देखो एग्जाम्पल के साथ समझते हैं, हमेशा आगे के लिए याद रखिएगा, थ्री इंटू में टू कितना होता है सिक्स, अगर मैं इस थ्री को कम कर दूं, मान लो मतलब तीन को मैंने कम करके दो कर दिया, तीन को मैंने कम करके दो कर दिया, कम किया है दो कर दिया, तो बताओ अगर मैं चाहता हूं यहां पर छह ही बना रहे तो क्या करना पड़ेगा, इस दो को बढ़ा के तीन करना पड़ेगा। अगर एक को कम कर रहे हैं दूसरे को बढ़ा रहे हैं तो क्या हो गए, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गए, विक्रमानुपात हो गए, नहीं हो गए। वहीं दूसरी तरफ अब आप इस चीज को कांस्टेंट रखिएगा, इस दो को दो रखा हमने, इस तीन को चार कर दिया, तो फोर इंटू में टू, तो बताओ यहाँ क्या करना पड़ेगा, एट। तो ये चीज बड़ी है तो ये भी चीज बढ़ गई, तो ये कैसे हो गए, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इसका मतलब सीधा सीधा क्या है, अगर दोनों चीज से एक साथ बैठी हैं, दोनों चीज अगर एक साथ बैठी होती हैं तो वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती हैं। अगर ऊपर ही ऊपर है और अपोजिट है तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल याद रखेंगे। तो अब आती है सर ये सब क्यों बात कर रहे थे, ऐसे नहीं बात करेंगे, ऐसी बात करनी होती तो ऐश्वर्या और इन सब के बारे में बात करते, बाबू सोना के बारे में बात करते, लेकिन उसके बारे में नहीं कर रहे ना। इसका रीजन है भाई, आ जाओ। उसने कहा है कि इंक्रीज हुआ है, उसने कहा है कि ए इंटू बी बराबर सी वाला केस है, ये इंक्रीज हुआ है तो इस पर क्या होगा, पक्की बात है डिक्रीज होगा, क्योंकि इसको कांस्टेंट रखना है, क्योंकि इसको कांस्टेंट रखना है। इसी तरीके से अगर इनमें से कोई भी चीज एक डिक्रीज कर दी तो शत प्रतिशत अगर आपको इसको कांस्टेंट रखना है तो दूसरी चीज इंक्रीज ही करनी पड़ेगी, ये बात का ध्यान रखेंगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, अब इस सवाल का आंसर आप देंगे, आ गया होगा सभी को ट्राई करना, जो ट्राई नहीं करेगा वो गलत कर रहा है। अब स्पीड हम बढ़ाएंगे, पहले सवाल पर डिटेल चर्चा करेंगे, आवश्यक है। अब इस पे कोई आवश्यक नहीं है। क्या ये यही टाइप है, पकड़ते चलो। लेंथ इंटू में ब्रेथ बराबर एरिया होता है। लेंथ को इंक्रीज कर दिया ट्वेंटी परसेंट से तो दूसरी डिक्रीज होगी। अगर एरिया को कांस्टेंट रखना है, ठीक है, तो लेंथ कितना ट्वेंटी परसेंट है, मतलब वन बाई फाइव इंक्रीज, यानी पांच से छह, वापस छह से पांच, कितने ही कमी, एक ही, वन बाई छह, वन बाई छह कितना होता है, सोलह से ही दो बटा तीन, एक इंक्रीज हुआ था तो ये डिक्रीज होगा, पक्की बात है। अगला सवाल हो गया होगा। ब्रेथ जो है रेक्टेंगल की डिक्रीज कर दिया दस परसेंट, डिक्रीज करिए तो वो बढ़ जाएगी, दूसरी चीज बढ़ेगी। टेन परसेंट का मतलब वन बाई टेन, तो दस से पहुंच गए थे ग्यारह, ग्यारह से वापस आना पड़ेगा दस, तो यहाँ पे दिख भी तो रहा है जो चीज, एक सेकंड डिक्रीज हो गया था तो पता चल गया ना, है ना, आया ना भाई, दिख ही रहा है। अगर एक चीज गलती होगी नहीं, अगर एक चीज कम हुई है तो दूसरी चीज पक्का बढ़नी चाहिए थी, गलती से हम बढ़ा दिए, मैंने बढ़ा हुआ साइन लिखा तो वो बढ़ा ही दिया, तो दस से वो नौ हो गया, तो नौ से दस पर आना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा ना। तो ये लिखने की जरूरत है कि हमें याद ही नहीं रखना, वो यही दिख रहा है, नौ से दस पर आना है, तो एक का इंक्रीज नौ पर, तो वन बाई नौ इंटू में हंड्रेड percentage में बताना है, वन बाई नाइन कितना होता है, ग्यारह से एक बटा नौ, आगे percentage लगा लेंगे। अगला सवाल, सवाल को पढ़िए। एग्जाम में आपको ये समझना है कि ये कौन से टाइप का सवाल है, प्रैक्टिस से वो समझ में आ जाएगा। टाइप का मतलब टाइप वन टू थ्री नहीं कि भाई यहाँ पर कांस्टेंट रखना है या नहीं रखना है, कभी भी टाइप नहीं रटना है, ठीक है। कह रहा है there is decrease in the sale of ticket, तो सेल इनटू में तो कितने परसेंट हम टिकट का प्राइस बढ़ा दें, है ना, by what percent price of ticket should be increase. तो सेल इनटू में प्राइस क्या होता है, मनी अर्न्ड कह लो या रिवेन्यू कह लो, बात एक है, ये फॉर्मूला बन रहा है, ठीक है। तो हमें ये चीज कांस्टेंट रखनी है, तो ये यही वाला टाइप का सवाल हो गया। तो क्या हुआ है, सेल डिक्रीज हुई है थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट का मतलब thirty upon hundred, thirty upon hundred मतलब थ्री बाई टेन, तो टेन में थ्री कम तो सात पे पहुंच गया मैं, तो सात से वापस कहाँ आना पड़ेगा, दस पर। तो दिख रहा है इंक्रीज, इंक्रीज दिख रहा है, कितने का इंक्रीज करना पड़ेगा, तीन का। तो वन बाई सेवन याद है सभी को, मैंने याद करने के लिए कहा था, वन बाई सेवन होता है चौदह सही दो बटा सात, ठीक है। तीन से मल्टीप्लाई कर दो, चौदह तिया बयालीस और तीन दूनी छह, six by seven percent. Sir हमें याद नहीं है सर, अब क्या होगा, सिलेक्शन नहीं होगा क्या? अरे तीन सौ बटा सात हो गया, सात चौक अट्ठाईस हो गया, बीस आ गया, सात दूनी चौदह हो गया और छह बटे सात हो गया, तो दिक्कत नहीं है, ठीक है। मेन है छोटी छोटी कैलकुलेशन फटाक से। अब मैंने लिखवा दिया, यहाँ पर लिखवा दिया है, अब आपको मजा आएगा। ये पहले इसलिए नहीं लिखवाया था, ये सोच के मैंने कहा स्टूडेंट जो है वो कहीं ये ना सोचें कि अरे हमारे लेवल का सवाल है नहीं। एक बात दिमाग में डाल लीजिए, आप किसी भी टॉपिक की, किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, अगर आ गया ना वापस, ठीक है, अगर आपके सिलेबस में ये टॉपिक है percentage का, तो आप ये मान लो सबका लेवल एक है। मैंने सारे सवाल देख लिए सभी एग्जाम्स के, मतलब जितने भी हो रहे हैं, चाहे सी टेट हो चाहे यूपी टेट हो, कुछ भी हो, एक ही लेवल मान के चलिए, किसी का भी सवाल किसी में भी आ जा रहा है। कांस्टेबल का सवाल मेंस में भी डालने योग्य है, एक आदि जो आ रहे हैं, ठीक है। तो कहना क्या तात्पर्य ये है कि हमें लेवल को समझना ये है कि भाई लेवल सबका सेम है, किसी भी एग्जाम की तैयारी करें percentage है तो करना है। ये SSC के सीजीएल का दो हज़ार अठारह के मेंस का सवाल है, ठीक है, बस रेफरेंस के लिए ये कर सकते हैं, मैं कह रहा हूं बेस्ट कर सकते हैं तो सब कर सकते हैं, ये मान के चल रहे हैं, ठीक। आ जाइए, क्या कह रहा है, the radius of the base of a right circular cylinder is increase by twenty percent. ये वैसे सवाल हमें थोड़ा सा आगे लेना चाहिए था, थोड़ा पहले आगे, कोई बात नहीं। By what percent should its height be reduced so that its volume remains the same as before. अब इसको समझो कैसे करेंगे, ध्यान से समझना। नो चेंज की बात कर रहा है, यहां पर कंसेप्ट लगेगा क्या कि एरिया इनटू में हाइट बराबर वॉल्यूम।
है ना। अब देखो क्या कह रहा है, सिलेंडर है, सिलेंडर का क्या बोल रहा है, वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है सिलेंडर का, तो आपको sir pi R square H होता है। मैंने कहा बिल्कुल बात सही है। इसका मतलब अभी एक बार समझिएगा, मतलब पहले मान लो आर वन रेडियस था और एच वन हाइट थी, तो ये वॉल्यूम रहा। अब इसके रेडियस और हाइट में बदलाव कर दिया, तो मैं मान लेता हूं कि रेडियस कुछ are to हो गया होगा और हाइट जो है कुछ एच टू हो गई होगी, तो ये हो गया। तो हमें इसका अनुपात ही तो लेना है, मैं तो वैसे करूंगा नहीं ना कितना इंक्रीज, हम तो रेशियो देख लेंगे पहले। तो आप ये समझ रहे हो कि इसको कहते हैं कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब जिसकी वैल्यू बदलती नहीं है। पाई हमेशा बाईस बटा सात रहेगा, चाहे किसी के भी साथ रहे। तो जो कांस्टेंट वैल्यू है वो तो हमेशा कटनी है, इसलिए हमारा हमेशा फोकस होता है क्या चीज बदल रही है। हमारा फोकस किस पर होता है, क्या चीज बदल रही है, ठीक है। तो यहां पर समझो आर वन आर वन दो बार लिखा, क्यों लिखा, आर स्क्वायर है तो यानी आर वन आर वन, ठीक है। अब वो आर वन आर वन क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा are to are to. बात समझ रहे हो? तो हम इसको सीधे ऐसे कर लेते हैं, इसको हम सीधे ऐसे कर लेते हैं ओल्ड और न्यू, क्योंकि हाइट के बारे में भी तो बात करनी है। इसको समझो ओल्ड और न्यू। अब बात कर लेते हैं यहां पर रेडियस की और एक बार हाइट की। तो रेडियस की वो बात कर रहा है कि रेडियस जो है वो 20% से बढ़ गया है। रेडियस जो है वो 20% से बढ़ गया, तो 20% कितना होता है, वन बाई फाइव, यानी 5 से 6 हो गया है और वो फिर से 5 से 6 हो गया है। आप कहेंगे सर अभी तो हम ये कर रहे थे कि 20% का मतलब होता है वन बाई फाइव, तो हम सीधे 5 से 6 पहुंच गए। बात सही है, लेकिन ये बात रेडियस की है। लेकिन हम अब क्या देखने लग रहे हैं, हम देखने लग रहे हैं रेडियस का स्क्वायर। रेडियस का स्क्वायर, आप इसी को एरिया, एरिया का मतलब क्या है, एरिया का मतलब जिसकी पावर 2 हो, मीटर स्क्वायर, है ना। तो वो चीज को हम यहां पर देखने लग रहे हैं कि यार वो कहां से कहां पहुंचा है। तो आप कहोगे सर देखो, अब इसको मैं दोनों तरीके से समझाने वाला हूं, आराम से समझिएगा, नई चीजें समय लगेगा समझने में। तो जो रेडियस का स्क्वायर है वो कितना हो गया, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव। तो पहले अगर वो 25 था तो अब वो कहां पहुंच चुका है, 36 पर पहुंच चुका है। तो मुझे वापस 36 से 25 आना है। एक बात तो ये समझ गए, ये मैंने आपको इससे कनेक्ट करवा दिया। लेकिन इसे कनेक्ट करने से पहले एक बार वापस इधर आओ। अब वो बताओ एच, एच की अगर मैं बात करूं तो मान लो एच पहले एक्स था, है, और एच बाद में जो है वो वाई हो जाता है, मुझे नहीं पता वो क्या है। अभी इसको मत देखो आप, अभी आप इसको मत देखो, अभी देखो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव। अब आप इसे ऐसे देखो कि ये चीज है पूरी 25, रेडियस का स्क्वायर कितना है 25, और ये पूरा कितना है 36। अब आप ये सोच लो, अगर ये 36 मैं यहां लिख दूं, अगर ये 36 मैं यहां लिख दूं और ये 25 मैं यहां लिख दूं, तो दोनों को मल्टीप्लाई करने पर सेम चीज आ जाएगी या नहीं आ जाएगी? समझ पा रहे हो बात को? फिर से समझो, थोड़ा सा कम समझे होंगे। देखो और आसान भाषा में समझो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा, 25 इंटू में एक्स आ जाएगा, 25 एक्स कोई शक नहीं है। और यहां पर ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा 36 वाई, ये आ गया क्या, नया क्षेत्रफल या नया वॉल्यूम है यहां पर। तो, तो ये दोनों बराबर हैं। इसका मतलब ये हुआ कि x का मान 36 ले लो। वैसे ये चीजें हम रेशियो में और डिटेल में समझेंगे कि ये सामने वाली जो वैल्यू होती है वो इसकी होती है, बेसिक जानते हो तो बहुत बढ़िया। और y की वैल्यू ले लो 25। बात समझ में आई? समझ गए फिर से कि यहाँ पर अगर 36 लिख दूंगा, यहाँ 25 लिख दूंगा तो ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि मुझे जो है 36 से 25 पर जाना है, यहाँ पर 36 लिखा होगा और यहाँ पर 25 बनाना है, 36 को 25 बनाना है, वही चीज है। क्योंकि हमारा जो रेडियस का स्क्वायर था, रेडियस का स्क्वायर 25 से 36 पे पहुंच गया, इसलिए मैं 36 से इसको 25 पर लेके आ रहा हूं। क्या ये बात सभी को क्लियर है अच्छी तरीके से? ठीक है, डन है। आ जाइए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको ये वाला पॉइंट फिर से समझना, ये वाली पॉइंट भी और क्लियरली भी समझ सकते हैं, ठीक है। समय हमारे पास बहुत है, अगर आपके पास समय समझने के लिए, हमारे पास समझाने के लिए भी है। देखो मैंने कहा कोई लंबाई जो है वो 20% से बढ़ गई, 20% से बढ़ गई, तो 20% का मतलब होता है वन बाई फाइव, तो वो 5 से मान लो 6 हो गई, 5 से 6 हो गई, तो दूसरी चीज को अगर मैं 6 से 5 कर दूंगा तो यहां पर जो मल्टीप्लाई करके आएगा वही तो यहां पर मल्टीप्लाई करके आएगा। बात समझ में आ रही है? एरिया बराबर हो गया नहीं हो गया? X से y तो y से x कर दो। I hope अब क्लियर है, नहीं क्लियर है फिर से देखेंगे। तो ये वाला सवाल में हम कहाँ पहुंचे थे, 20% का मतलब होता है वन बाई फाइव, तो 5 से 6 रेडियस हुआ है, तो रेडियस का स्क्वायर कहाँ से, वो भी 5 से 6, तो ये कितना हो गया 25, तो ये 25 हम यहां लिख देंगे और ये हो गया 36, तो ये 36 हम यहां लिख देंगे। इसी कारण से 25 से 36 पे पहुंच गए, 36 से वापस 25 पर आना है, 36 से वापस 25 पर आना है। तो क्या करना पड़ रहा है आपको सर, 11 की कमी, मैं कहूंगा कितने पर, कितने पर, 36 पर, गुणा कर दो किससे, 100 से। डन है। 4 से गए ये 25 बार, 4 से गए 9 बार, नहीं कट रहा सर, कोई दिक्कत नहीं है, नीचे 9 होगा तो भाई 9 नीचे 2 में है ऑप्शन में, मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया, ये आ गया आपका 275 डिवाइडेड बाई 9। वैसे आप यहाँ पे देखो 9 तिया 18, 180 प्लस 2 182 होता है। हमें चाहिए ऊपर कितना, हमें चाहिए 275, 9 तिया 27, 270 और 5 275, यही होगा। काट दो या यहां देख लो, एक ही बात है, दो ऑप्शन में अटक रहे थे, C is the correct answer. अगले सवाल पे सीजीएल 19 मेंस का सवाल है, इसे आप सभी कर सकते हैं, कोई बड़ा सवाल नहीं है, वैल्यू मान लो हो जाएगा।
डन है। देखिए आइए सवाल पर, इस सवाल पर आइए। देखो A A's income is 60% less than B's income, then B's income is what percent। अब इसे इस, इस टाइप में क्यों उठाया पता है? अभी इस सवाल को छोड़ो, आप छोटे सवाल पर आओ। मान लो मैं कहता हूं कि ए की जो आय है यहाँ पर 60% की जगह मैं ले लेता हूं 20% कम है। क्या है? 20% कम है, किससे? बी से, बी से। तो जिससे कंपैरिजन होता है हम उसको डिनोमिनेटर में लेते हैं। तो 20% का मतलब क्या होता है? वन बाई फाइव। यानी मैंने मान लिया कि ये बी की आई है, मैंने क्या माना कि ये बी की इनकम है, तो ए की इनकम इससे एक कम होगी तो 5 से मैं कहां पहुंच गया? 4 पे पहुंच गया। यानी ये बी की आय है, ये ए की आय है। सवाल क्या पूछ रहा है? तो पूछा then B is income is what percent more than, इसको जरूर पकड़ें कि कंपैरिजन किससे हो रहा है। तो बताइए बी की इनकम कितनी अधिक है ए से, किससे? ए से। तो हम कहेंगे भाई बी की इनकम ए से वही एक कम है, सर बी की इनकम ए से एक अधिक है, किससे? ए से। तो वन बाई फोर इंटू में हंड्रेड करना है। अब एक छोटी सी बात समझना, एक छोटी सी बात समझना यार, अगर मैं आपसे पूछूं इसके पास इससे कितना कम है, आप कहोगे एक कम है। मैं कहूं इसके पास इससे कितना ज्यादा है, एक ज्यादा है। मतलब अगर मेरी आय सौ रुपए है, आपकी आय डेढ़ सौ रुपए है, तो दोनों के बीच का अंतर पचास है। मैं ये कह सकता हूं आपकी पचास अधिक है, या मैं ये कह सकता हूं मेरी पचास कम है। तो वो पचास तो सेम रहता है, लेकिन वो पचास किससे कंपेयर किया जा रहा है? जैसे यहां पर दोनों जगह इसके पास एक अधिक है, इसके पास एक कम है, लेकिन percentage में वो अलग हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसके पास एक अधिक है, किससे? इससे, तो वन बाई फोर अधिक है इससे, तो वन बाई फोर हो जाता है हमारा पच्चीस परसेंट और वन बाई फाइव हो जाता है ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि डिनोमिनेटर बदल रहा है। तो अब सोचो क्या जो एग्जामिनर सवाल में देगा क्या वही आंसर हो सकता है? अच्छी बात है एग्जामिनर ने यहाँ साठ कहा ही नहीं है। देखो वन बाई फाइव तो ऑलरेडी वो कह ही रहा है कि ये बीस परसेंट के बराबर है, तो अब ये ऊपर वाली चीज तो वही रहेगी, लेकिन ये डिनोमिनेटर बदल जाएगा। डाउट क्या आ सकता है? डाउट ये आ सकता है कि यार वन बाई चार करूं या वन बाई फाइव। अरे भाई वन बाई फाइव तो पहले ही किया है, तो ये तो होगा ही नहीं। आ जाओ अब इस सवाल पर, एक और सवाल लेना है। मैंने मान लो देखा ट्वेंटी परसेंट मोर, कई बच्चे इस पता है इसे सवाल को कैसे करते हो, कहते हैं यार इसकी इनकम हो गई मान लो सौ, तो इसकी हो गई एक सौ बीस, अब अंतर आ गया बीस। अब वो सोच रहे हैं फालतू में कि नीचे इसको डालें या इसको डालें। भाई अगर ये डालोगे तो बीस ही आंसर आ जाएगा, वो तो पक्का नहीं होगा, यही होगा नीचे। बस मोर या लेस का ध्यान रखो। आ जाओ अब इस सवाल पर, फाइनल मेंस का पूछा गया सवाल है, if A's income is sixty percent less, तो सिक्सटी परसेंट को सीधे पकड़ो कि भाई सिक्सटी परसेंट लेस सौ मानना है सौ मानो, सौ है तो साठ कम हो गया चालीस, है ना, तो अब कितना कम है साठ, अब सिक्सटी अपॉन फोर्टी ही होगा, अब पक्का सिक्सटी अपॉन फोर्टी होगा। अभी सिक्सटी अपॉन हंड्रेड था, अब सिक्सटी अपॉन फोर्टी हो जाएगा। अगर आप इसे फ्रैक्शन से करते तो आप कहते देखो सिक्सटी परसेंट का मतलब होता है सिक्सटी अपॉन हंड्रेड यानी कि three by three by five, यानी ए की इनकम अगर फाइव है तो बी की इनकम टू हो गई, मतलब थ्री कम हो गई। तो अब ये थ्री फाइव के ऊपर था, अब ये थ्री टू के ऊपर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ से अब मुझे यहाँ जाना है, इसलिए नो चेंज वाले टाइप में आप इसको डाल सकते हैं। I hope बात समझ में आई। तो थ्री बाई टू कितना होता है, one fifty percent, three by two into में hundred, one fifty percent is the correct answer. अब हम बढ़ते हैं अगले अगले टाइप पर, that is type number six, change, बदलाव। कह रहा है length of a rectangle is increase by twenty percent and its breadth is decrease by ten percent, find percentage change in its area. आराम से समझते हैं, एकदम बेसिक से समझते हैं। देखो लेंथ सेम वही चल रहा है, इसको आप कैसे कैसे कर सकते हैं, अगर याद हो तो टाइप नंबर I think four की बात है, हमने एक फॉर्मूला देखा था सक्सेसिव वाला, कौन सा था, x plus y plus X y upon hundred. वहां पर यही तो हो रहा था, मल्टीप्लाई कर रहे थे, पहले इतना था फिर इतना हो गया। यहां पर भी तो ऐसा है कि भाई हमारा एरिया जो भी था सौ था, तो पहले चौड़ाई बीस परसेंट बढ़ गई, फिर उसकी जो सॉरी लंबाई बीस परसेंट बढ़ गई, फिर चौड़ाई जो है वो दस परसेंट कम हो गई, इसी टाइप का है। तो ये फॉर्मूला यहाँ पर लग सकता है, बिल्कुल लगेगा। ये हो गया हमारा पहला तरीका। जैसे ट्वेंटी इंक्रीज हो रहा है तो पॉजिटिव हो गया, और चौड़ाई जो है वो कम हो रही है इसलिए नेगेटिव हो गया, माइनस का टेन। याद रखना है बस, ये प्लस माइनस की गलती यहाँ हो जाती है, माइनस ट्वेंटी इंटू में टेन अपॉन हंड्रेड हो गया। कितना आ गया, दस में से दो गया आठ परसेंट। ये आठ पॉजिटिव आ रहा है तो आठ इंक्रीज, आठ पॉजिटिव आ रहा है इसलिए आठ प्रतिशत इंक्रीज। सर ये नेगेटिव आता तो डिक्रीज, साइन बता रहा है। दूसरा method way two, way two कह लो आप, रेशियो मेथड कह लो चाहे तो। वे टू क्या हो गया हमारा, रेशियो मेथड। क्या ये बात याद है आप सबको कि कब ये मेथड यूज करना है कब ये, बिल्कुल बात डिस्कस करी थी। ये मेथड हमें तब यूज करना होता है जब हमारे पास जो भी percentage की वैल्यू है वो डेसिमल में ना हो और फ्रैक्शन में ना हो, और उसी के विपरीत ये तब जनरली यूज करना चाहिए जब डेसिमल में हो या फ्रैक्शन में हो, या ऐसी percentage हो जो हमारे टिप्स पर है, जो हमें एकदम रटी हुई है। जैसे बीस परसेंट का मतलब होता है वन बाई फाइव, तो हमारा जो लंबाई है वो पांच से बड़ा है तो छह हो गया, वन बाई फाइव, पांच पर एक बढ़ के छह हो गया। वहीं चौड़ाई की बात करें तो वो दस परसेंट कम हुआ है, तो दस परसेंट का मतलब वन बाई टेन होता है, तो यानी दस है तो उस पर एक कम हो गया, दस से एक कम हो गया, ये वन बाई फाइव होता है ट्वेंटी परसेंट, तो पांच से छह हो गया। मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये फाइव टेन ज़ा फिफ्टी हो गया, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर हो गया, तो हम पचास से चौवन पर जा रहे हैं, फिफ्टी से कहां पर जा रहे हैं, फिफ्टी से हम फिफ्टी फोर पर जा रहे हैं, तो कितने की बढ़त हो रही है, चार की, कितने पर, वही सेम है हमारा टाइप नंबर फोर जैसा, सक्सेसिव डिस्कस कर चुके हैं। तो फोर अपॉन फिफ्टी इंटू में हंड्रेड यानी एट परसेंट ही आ जाएगा, पॉजिटिव ही आ रहा है, ठीक है, ये बस समझाने के लिए लिखा था, eight percent increase. I hope सभी को क्लियर है।
सभी को क्लियर है। इसको बहुत ही बच्चों की तरह देखोगे तो ऐसे देख सकते हो कि भाई हमारी जो लंबाई थी वो सौ थी, चौड़ाई भी सौ थी, ऐसे देख <laughs> एरिया जो है वो इतना था, ठीक है। फिर ये बीस परसेंट बढ़ गया तो ये एक सौ बीस हो गया, है, ये दस परसेंट कम हो गया तो नब्बे हो गया, तो ट्वेल्व नाइन जा वन जीरो एट, है ना। तो कितना इंक्रीज हो गया, आठ सौ का इंक्रीज हो गया। एरिया इतना था अब इतना हो गया, बट ऐसे नहीं करना है, ठीक है। तो 800 का इंक्रीज कितने पर, एक दो तीन चार पर, तो 100 पर कितना, तो दो जीरो से दो जीरो गए, दो जीरो से दो जीरो गए, एट परसेंट। ये नहीं, हमारे लिए वे वन और वे टू हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, पहला सवाल था इसलिए यहाँ डिस्कस कर लिया। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। ये सवाल भी पूछा गया, कौन से एग्जाम का ये लिखा नहीं है, इंपॉर्टेंट है, लर्निंग जुड़ी हुई है इस सवाल से। देखिए वीडियो को पॉज करके सवाल को ट्राई अवश्य करना है। एक सवाल पहला हर टाइप का पहले मैं डिटेल में समझाऊंगा, आराम से समझो, उसके बाद इसको आप ही को ट्राई करना है। देखो दिमाग लगा के लिए कोई भी सवाल होगा पहला टाइप के बाद वो आपको ट्राई करना है। क्या कह रहा है यहाँ पर, अब इसको मान लो काफी सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, सर हम तो रेशियो ही पकड़ेंगे। क्या पकड़ेंगे हम, रेशियो वाला मेथड पकड़ेंगे। इसको हम डंडे वाला मेथड भी कहते हैं, दो डंडे हो रहे हैं ना। तो कह रहे हैं लंबाई जो है रेक्टेंगल की वो 18% से बढ़ गई, तो 18% का मतलब कितना हो गया, 18% का मतलब एटीन बाई हंड्रेड, जितना कट सकता है काट दो, दो से गए नौ बार, दो से गया पचास बार, तो यानी लंबाई जो है वो 50 से कितनी हो गई बढ़कर, 59 हो गई। और वहीं जो उसकी चौड़ाई है वो भी बढ़ गई, कितने परसेंट, बारह परसेंट। तो बारह परसेंट का मतलब होता है ट्वेल्व बाई हंड्रेड, तो चार से गए तीन बार, चार से गए पच्चीस बार, यानी ये जो है ये पच्चीस से बढ़कर कितना हो गया, अट्ठाईस। अब मैंने कहा ये तो फटाफट से हो गया मल्टीप्लाई, लेकिन यहां पर तो टाइम लगेगा। जो भी यहां पर वैल्यू आएगी फिर मैं देखूंगा यहां से मैं यहां पहुंच रहा हूं तो कितने का इंक्रीज हो रहा है। बात समझ में आ रही है कितने का, तो यहां तो कैलकुलेटिव सवाल है, अब मुझे ये लगेगा, लेकिन क्या ये मेरे को सवाल सक्सेसिव से नहीं करना चाहिए था, कितने आसानी से हो जाता। 18 इंक्रीज है और 12 भी इंक्रीज है, तो x plus y plus eighteen into में 12 अपॉन, बात सही है। तो 18 और 12 कितना हो गया, ये तो हो गया आपका 30 प्लस, अब क्या, अब याद करना मैंने आपको ये बोला कि जीरो को तभी काटना है जब ऊपर 5 और 2 हो। अब देखो आठ दूनी सोलह, पीछे आएगा छह और नीचे है दो जीरो, यानी कि ऐसा कुछ होगा यहाँ पर पॉइंट समथिंग सिक्स, तो और यहाँ पर जब इसमें ऐड करोगे तो एंड में सिक्स होगा। ये वही ऑप्शन है जो एग्जाम में दिए गए थे, सीधे ये आंसर हो गया। वैसे एक ही ऑप्शन हमारे पास है जो तीस से बड़ा है, वो भी हो जाता, बट अगर मल्टीपल आंसर भी होते तो ऑप्शन से भी हो जाता, अदरवाइज यहाँ पे कुछ ज्यादा है नहीं। अठारह दूनी छत्तीस, अठारह एकम अठारह और तीन इक्कीस।
तो 2.16 आ जाए, कितना आ जाएगा? 2.16, यानी 32.16 इज द करेक्ट आंसर। बात सही है, समझ में आया? सवाल की अप्रोच इज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार रिपीट हो रहा है तो हमें अप्रोच समझनी है। अगला सवाल, अभी आपको ट्राई करना है, हर एक स्टूडेंट कृपया इसमें दिमाग लगाए, चाहे आप फर्स्ट टाइम क्यों नहीं पढ़ रहे हो, आपको दिमाग लगाना है। फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो और अच्छे से समझ में आएगा, कहीं और नहीं पढ़े हो बहुत बढ़िया है, वरना कंफ्यूज हो जाते कि यार वहां तो हम इसे घुमा घुमा के करते थे। हम्म, आ जाइए, इसका आंसर क्या होगा? आप में से कईयों ने कॉपी में ये लगा रखा है, लगाया नहीं लगाया है? मैं यहीं से देख पा रहा हूं, करेक्ट आंसर ये है। हम क्या कर जाते हैं, ऑप्शन के हिसाब से सही आ रहा है टिक कर देते हैं। सवाल को पढ़िए, कह रहा है रेडियस जो है वो एक सर्कल का वो 25% से बढ़ जाता है, find percentage increase in its perimeter. तो ध्यान देना, यहां पर बदलाव किसमें दिया है? पेरीमीटर में। पेरीमीटर की यूनिट मीटर है और वो पूछ रहा है, सॉरी रेडियस पे दिया तो उसकी यूनिट मीटर है, और पूछ किस पे रहा है? पेरीमीटर पर, उसकी यूनिट भी मीटर है। अब इसको ऐसे भी समझो, अब इसे एग्जाम्पल के साथ भी समझो कि अगर मैं ये मान लूं कि किसी सर्कल का रेडियस 100x है, ठीक है, तो उसका नया रेडियस कितना हो जाएगा? 25% से बढ़ जाएगा, तो 125x हो गया। तो कह रहे हैं परिमाप में x मैं इसलिए ले रहा हूं कि कुछ भी वैल्यू होगी तो हमें फर्क नहीं पड़ता है, क्यों? क्योंकि हमें अनुपात से, अभी आप समझ ही जाएंगे। तो मैं पूछूं पेरीमीटर कितना हो गया, तो आप कहोगे सर सर्कल है टू पाई आर, वैसे वहां सरकमफेरेंस लिखा होना चाहिए था, परिधि, कोई बात नहीं है, तो टू पाई आर, ठीक है, उससे ये नया वाला पेरीमीटर कितना हो जाएगा? टू पाई आर, तो कांस्टेंट है ये, मल्टीप्लाई, यहां पर टू पाई कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू कभी नहीं बदलेगी, तो टू पाई से ये टू पाई कट जाएगा, तो फिर तो ये वही बात आ गई कि भाई एक्स से एक्स कट जाएगा, कि मुझे 100 से 125 पे जाना है, बात वही की वही रही नहीं रही? अरे आ रही है सभी को समझ में? तो यही होता है, जब मीटर पर चेंज देगा, जिस यूनिट पे दे रहा है और उसी पे पूछेगा, तो उतना ही बदलाव होता है जितना यहां पर हो रहा था। अब मुझे एक बात बताओ, अगर कल को ये सवाल आ जाए, ध्यान देना, अगर कोई ये सवाल आ जाए, यही सवाल हो, यहाँ पे रेडियस की जगह कल को डायामीटर दे दे, ठीक है, और यानी व्यास दे दे, और यहां पर पेरीमीटर की जगह एरिया दे दे, पेरीमीटर की जगह एरिया दे दे, तो आंसर क्या आएगा इसका? 56.25। कैसे? 25 प्लस 25 50 प्लस 25 इंटू पच्चीस बटा सौ छह पॉइंट पच्चीस। सर ऐसा क्यों? क्योंकि मेरे भाई जो बदलाव डायामीटर पर होगा जो बदलाव डायमीटर पर होगा, क्या वही बदलाव रेडियस पर नहीं होगा? होगा। क्यों होगा? क्योंकि दोनों की यूनिट सेम है, क्योंकि दोनों की यूनिट सेम है। Is it clear to everyone? तो इसका आंसर कितना? 25%, जो ये सवाल गिवन था। अब एक बार और आगे समझो, इसका मतलब ये है कि अगर मीटर पर चेंज देता है और मीटर पर ही चेंज पूछता है तो उतना ही बदलाव देगा। रीजन लॉजिक समझ में आया? उतना ही बदलाव रहेगा। वहीं अगर वो मीटर मीटर पर चेंज देगा, दो बार दे दिया और वो अंतर पूछ रहा है कि मीटर स्क्वायर में कितना आया, कितना चेंज हो गया, तो हम कहेंगे कि यहाँ पर सक्सेसिव फॉर्मूला लगा देंगे। कौन सा? सक्सेसिव, या फिर रेशियो वाला मेथड, या फिर ये डंडे वाला मेथड बोलेंगे हम, ठीक है। अच्छा सर, इसी तरीके से मीटर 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 पर चेंज दे रहा है और वो मीटर क्यूब पर पूछ रहा है, तो क्या करोगे? सक्सेसिव वाला फॉर्मूला लगा दोगे। कौन सा? सक्सेसिव वाला। लेकिन अब कितनी बार लगेगा? दो बार। कितनी बार लगेगा? दो बार। कैसे लगेगा? टाइप फोर में देखा था, यहां फिर से देख लेंगे। या फिर या फिर रेशियो वाला मेथड या डंडे वाला मेथड। अब तीन डंडे हो जाएंगे क्योंकि तीन बदलाव हो रहे होंगे, तीन बदलाव हो रहे होंगे। चलिए क्लियर, आ जाइए। इस छोटे से सवाल को देखते ही आपका उत्तर आ गया होगा। पेरीमीटर की यूनिट मीटर होती है और यहां पर पूछ रहा है साइड पर बदलाव बताइए। क्या एग्जाम्पल में देखने की आवश्यकता तो नहीं है? चलो देख लेते हैं फटाक से। मान लो कि 400 पेरीमीटर था, 20% बढ़ गया तो 480 हो जाएगा ना, है ना परिमाप। और ये किसकी बात कर रहा है? एक स्क्वायर की, यानी स्क्वायर की जो साइड होगी वो 100 होगी और 100 से कितना हो जाएगा? 120। तो 20% का इंक्रीज हो रहा है। अब इस बात को समझो, यहां पर कुछ भी रहने दो, स्क्वायर हो, रेक्टेंगल हो, ट्राइंगल हो, कुछ भी कुछ भी होगा ना तो आंसर वही आएगा। आपको उस वक्त सोचना नहीं है, ये तो स्क्वायर था मैंने समझा दिया। ट्राइंगल रेक्टेंगल भी होगा, मीटर पर चेंज दे रहा है, मीटर पर पूछ रहा है, सेम रहेगा, यूनिट सेम है, ठीक है। आगे बढ़े। अब आप ये कह सकते हो अरे सर यहाँ पे तो साइड है रेक्टेंगल की, रेक्टेंगल में किसकी बात होगी? अरे आप मान लो कि इक्विलेटरल ट्रायंगल कह दिया, ठीक है, अब तो सही है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर बताइए फटाक से, आपके पास मात्र आधी मिनट का समय है, इसे देंगे हम थोड़ा सा समय।
आ जाइए, सवाल को हमने क्या कहा, दो तरीके से आप डिस्कस कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। पहला सक्सेसिव टेन टेन टेन, ठीक है, क्यों सर टेन टेन टेन? देखो if each side of a cube is increased by ten percent तो बताइए उसके वॉल्यूम पर कितना चेंज आएगा। तो वॉल्यूम होता क्या है, साइड का क्यूब ही तो होता है, साइड का क्यूब किसके लिए, क्यूब के लिए वॉल्यूम ए क्यूब होता है। तो आपको चेंज देखना कितने पर है, ए के ऊपर देखना, कितनी बार देखना है, ए ए ए तीन बार, है ना। तो हमने यहाँ पर या तो मैं ऐसे कर सकता हूं या फिर टेन परसेंट का मतलब होता है वन बाई टेन। इसका मतलब अगर पहले ए, अगर पहले ए दस था तो अब कितना हो गया ग्यारह, ये ओल्ड ये न्यू। क्या ये एक ही बार देखोगे? नहीं, तीन बार, क्योंकि तीन बार मल्टीप्लाई हो रहा है, जितनी बार मल्टीप्लाई होगा उसको हम देखेंगे उतनी बार। दस से ग्यारह और दस से ग्यारह, तो ये हो गया एक हजार, यानी एक हजार अगर पहले वॉल्यूम था, तीनों को मल्टीप्लाई करने पे वॉल्यूम आएगा, तो अब वॉल्यूम कितना हो गया वन डबल थ्री वन। कितने की बढ़त हो गई सर? तीन सौ इकतीस की होगी। कितने पर हो गई? एक हजार पर हो गई। तो कितने प्रतिशत की होगी? सौ से गुणा कर दिया, कितना आ गया थर्टी थ्री पॉइंट वन, करेक्ट है। अब इसे मैं ऐसे भी कर सकता हूं क्योंकि भाई ए ए ए तीन ए हो गए, इतना परसेंट चेंज है, यहां से सीधे क्या आता है, नेट चेंज आता है। रिपीट करो, बोलो कब ये, ये इस्तेमाल नहीं कर सकते, बोलना है, मैं सुन रहा हूं ये मान के, ऑफलाइन पढ़ रहे हो ये मानो, ठीक है। हाँ कितना हो गया इक्कीस, इंक्रीज पॉजिटिव है ना सब कुछ। यहां पर कितना हो गया थर्टी वन प्लस ट्वेंटी वन इंटू में टेन अपॉन हंड्रेड, जीरो से जीरो गया two point one, thirty three point one. अब देखो आप इतने छोटे नहीं हो कि आपको कोई हाथ पकड़ के बताए कि कौन सा बेटर है, ये डिसीजन आपका रहेगा, ठीक है ना। मैं कह दूं ये अच्छा है, क्या पता आपको वो लग जाए अच्छा, जो मन है वो करिए, दोनों अप्रोचेज आपके सामने। मैंने आपको ये भी बता दिया किस तरफ बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, बट अपना भी दिमाग हमें लगाना है, ठीक है।
करें, जिनका नहीं होगा they have to try, ठीक है, कोई बात नहीं। आ जाइए, क्या कह रहा है, length breadth and height of a cuboid are increased by, ठीक है, 30% increase by 20% and decrease by 15% respectively, find effect on volume. अब क्या हुआ, वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम होता है एल इंटू में बी इंटू में एच, क्यूबॉइड के लिए यही होता है। तो इसका मतलब मुझे तीन चीजों पर बदलाव देखना है। और एक और छोटी सी बात करें, देखो एरिया की पावर 2 होती है तो 2 पे बदलाव देखना होगा, वॉल्यूम मतलब मीटर क्यूब होता है तो 3 पर देखना ही होगा, कोई दो राय नहीं है, ठीक है। बस ये देख लेना कि जैसे डाउट कहाँ पर आता है, क्यूबॉइड व्यूबॉइड में डाउट नहीं आएगा, डाउट आ सकता है मान लो सिलेंडर में आ गया कि यार आर का स्क्वायर देखना है या एच का स्क्वायर देखना है, तो दो बार किसको देखना है, क्योंकि रेडियस होता है और एक हाइट होती है, तो रेडियस पे दो बार देखना होता है या हाइट पे दो बार, और दूसरे पे एक बार रहता है। अगर वहीं एरिया की बात हो तो आपको पता है आर होता है और एच होता है, तो एक बार आर पे एक बार एच पे खत्म। तो वॉल्यूम पर ही थोड़ा सोचना है। और जब मेंसुरेशन आपने पढ़ी होगी या आगे पढ़ोगे, बचपन में वैसे पढ़ी होगी, तो जब मेंसुरेशन पढ़ लोगे तो फॉर्मूले में कोई दिक्कत वैसे भी नहीं रहेगी। अभी है अगर दिक्कत तो फॉर्मूले देख लेना, हो जाएगा। आ जाइए, तो मेरे पास एक तरीका तो यह है कि मैं सक्सेसिव लगा दूं। मैं तो इसमें एग्जाम में सक्सेसिव ही लगाऊंगा, क्यों? क्योंकि percentage में फ्रैक्शन नहीं है, डेसिमल नहीं है, तो 30 20, लेकिन यहाँ पर डिक्रीज है तो बस सक्सेसिव लगाने में हमें साइन का ध्यान रखना पड़ता है और कोई दिक्कत नहीं है। आप बाकी आप देखेंगे x प्लस वाई कितना हो गया, 50, 50 plus X Y upon hundred, fifty six हो गया, नहीं हो गया, 50 प्लस तीस इंटू बीस छह सौ, और दो जीरो से दो जीरो कट गए तो 56 आ गया। इधर पर आ जाइए, x प्लस वाई कितना हो जाएगा, 41 plus X Y upon hundred, अब माइनस आ जाएगा ना, माइनस आ जाएगा, माइनस छप्पन इंटू पंद्रह बटा सौ। अब मेरी एक बात फिर से याद करो, मैंने बताया कि भाई नीचे जो है जीरो होगा तो जीरो से मैं जीरो ही काटूंगा, फालतू की चीज नहीं काटूंगा। तो क्या मैं ऊपर से जीरो ढूंढ सकता हूं आपको? हाँ सर, 5 और 2 से। देखो अगर सीधे जीरो नहीं दिख रहा तो 5 और 2 देखो, दोनों होने चाहिए, केवल एक से काम नहीं चलेगा। केवल 5 है तो जीरो के लिए 2 भी तो चाहिए, तो 5 से गया ये 3 टाइम्स और 5 से गया ये 2 टाइम्स, और यहाँ पर मुझे 2 पहले ही दिख गया था तो 2 से गया ये 28 बार। बात क्लियर? अब मैं 2 से इसको काटूंगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि भाई मेरे को 10 बड़ा पसंद है, शांत स्वभाव का होता है, ठीक है। तो कितना हो गया, 28 इंटू में 3 कितना कम है, 6, 84 हो जाएगा। 84 डिवाइडेड बाई 10, 8.4, तो इसका मतलब मेरा आंसर हो जाएगा 41 माइनस में 8.4। तो ऐसा करो 41 में से नाइन, नाइन माइनस कर दो, एक्स्ट्रा माइनस कर दो, तो 9 माइनस कर दिया तो 32, और कितना एक्स्ट्रा माइनस कर दिया 0.6, तो 32.6%। पॉजिटिव है नेगेटिव? पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब इंक्रीज, क्योंकि देखो नेगेटिव होता तो डिक्रीज, वो हम ऑलरेडी मान रहे हैं। दूसरा तरीका डंडे वाला मेथड, तीस परसेंट लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। ओल्ड लिखना नहीं है एग्जाम में, बस अभी एक दो बार लिख देते हैं फिर तो आपको आदत हो जाएगी। ओल्ड और न्यू, तो लंबाई तीस परसेंट, तीस परसेंट का मतलब होता है तीन बटा दस, तो बड़ी है तो दस से तीन बढ़ गई तो तेरह हो गई। ये डिक्रीज हुए ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट मतलब वन बाई फाइव इंक्रीज, तो पांच से एक बढ़ गई। और लास्ट में पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट का मतलब fifteen by hundred, three by twenty, increase decrease, decrease हुआ है तो ती-, बीस से तीन कम सत्रह हो गया। अब मल्टीप्लाई कर दो, छोटी सी बात है, छोटी सी, क्या ध्यान से सुनना, इन तीनों से आप इन तीनों को काट सकते हो। क्यों काट सकते हो, अब एक बार उस पर बात कर लेते हैं। होगा क्या, आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे, दस इंटू में पांच इंटू में बीस, और यहां पर आप तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तेरह इंटू में छह इंटू में सत्रह। अब छोटी सी बात है, हमें एग्जैक्ट वैल्यू तो निकालनी नहीं है, हमें रेशियो निकालना है। तो अगर कट सकता है तो काट सकते हो, किसी से भी, इससे इन तीनों में किसी को भी, इससे किसी को भी, इससे किसी को भी। क्या नहीं करना है कि भाई दस और पांच को आपस में काट दिया, नहीं काट सकते ना यार, आपस में कटेगा। क्लियर, ऐसे आपस में, ऐसे नहीं। डन है। अब बताओ कुछ कट रहा है तो काट लो, कोई दिक्कत समस्या नहीं है, कैलकुलेशन कमी होगी। तो आपने कहा सर दो से एक कट रहा है पांच बार और दो से एक कट गया तीन बार। क्लियर, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, फिफ्टी के पीछे एक जीरो। तो अगर पहले वॉल्यूम पाँच सौ था तो अब कितना हो गया, अब हो गया हमारा सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन और फिफ्टी वन इंटू में तेरह, थर्टीन वन जा थर्टीन, पैंसठ और एक सिक्सटी सिक्स। कितना इंक्रीज हो रहा है, वन सिक्सटी थ्री का। कितने का, वन सिक्सटी थ्री का। कितने पर, पाँच सौ पर। तो सौ पर कितना, तो दो जीरो से दो जीरो चले गए, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन पॉइंट सिक्स, तो बत्तीस पॉइंट छह परसेंट और बत्तीस पॉइंट छह परसेंट, बात एक है, चॉइस आपकी है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। मेंस अठारह का सवाल हो ही गया होगा यार, क्यों समय व्यर्थ करना है। कह रहा है कि अब यहां पर देखो कि ये सवाल कौन से टाइप का है, बस ये समझ लेना है। क्या कह रहा है, बलवीर के जो, बलवीर नहीं है, बसीर है, Bashir working hours per day were increased by पच्चीस percent and his wages per hour were increased by बीस परसेंट, दोनों इंक्रीज हो रहे हैं। By how much percent did daily earning increase, तो मैं डेली कितना पैसा कमाता हूँ, that is equal to मैं कितने घंटे काम करता हूँ इंटू में मैं एक घंटे में कितने रुपए कमाता हूँ। यही तो है, आप इसे ऐसे लिख दो, क्या है अपना वर्किंग आवर्स इंटू में वेजेस पर आवर इंटू में वेजेस पर आवर। बात तो समझ गए, ये बराबर हो गया अर्निंग के। तो इन दोनों पर चेंज दिया, इस पर पूछा है, सक्सेसिव लगेगा, खत्म। तो सक्सेसिव लगेगा, दोनों पॉजिटिव है, तो 15 प्लस 20 plus fifteen into twenty upon hundred, तो कितना हो गया पैंतीस, तो ये हो गया तीन, अड़तीस परसेंट आंसर ये रहा। पहला तरीका। एक बार बस इसमें आखिरी बार देख लेते हैं सक्सेसिव, वरना हम अपने रूल के हिसाब से चलेंगे कि यार यहाँ पे डेसिमल नहीं है, फ्रैक्शन नहीं है, तो सक्सेसिव से जाना चाहिए, percentage चेंज पूछ रहा है तब। तो यहाँ पर कितना हो गया पंद्रह परसेंट, मतलब कि थ्री बाई पंद्रह परसेंट का मतलब थ्री बाई ट्वेंटी, तो यानी मैं बीस से कहाँ पर पहुंच गया तेईस पर, और बीस परसेंट बढ़ा, बीस परसेंट का मतलब एक बटा पाँच, पाँच से पहुंच गया छः पर, बीस इंटू में पाँच सौ और तेईस इंटू में छः एक सौ अड़तीस, तो सौ से एक सौ अड़तीस पर जाना है, सीधे अड़तीस की इंक्रीज सौ पर, अड़तीस percent is the correct answer. ठीक है, डन। अगला सवाल, ये भी पूछा गया ही सवाल है किसी एग्जाम का, ऑप्शन नहीं दिए, इसमें आपके पास 45 सेकंड्स हैं। देखिए अब ये सवाल पिछले सवाल से किस तरीके से अलग है। पिछले सवाल में पूछा था केवल percentage चेंज, देखिए पिछले सवाल में पूछा था percentage चेंज बताओ, अब यहाँ क्या कहा, यहाँ पर उसने सैलरी दे दी और नई सैलरी पूछ ली। याद करो पहले हम डिस्कस कर चुके हैं I think type number four में ऐसे सवाल। ठीक है, पहला तरीका कि भाई ये एक तरीके से, एक बात हमेशा याद रखो, अगर आप सक्सेसिव लगा रहे हो चाहे पर आप रेशियो वाला मेथड लगा रहे हो, इसका मतलब आप उसे मल्टीप्लाई करते जा रहे हो। अब एक एक पॉइंट को आराम से समझना। सैलरी पहले कितनी थी स्टार्टिंग में, अट्ठाईस सौ थी, पहले यही थी। फिर इसको अगर आप वही सक्सेसिव लगा रहे हो, यानी इसको पहले 20% से बढ़ा दो, 20% का मतलब सिक्स बाई फाइव, मैं चलो वन ट्वेंटी बाई हंड्रेड लिख देता हूँ, इतनी होगी सैलरी। और उसके बाद जो है 25% कम कर दिया तो 75% कर दिया। This is our answer, ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है? काटा पीटी मचा दो, दो जीरो से दो जीरो चले गए, 25 से गए तीन बार, 25 से गए चार बार और चार से गए तीस बार। ठीक है, तो थ्री थ्री जा नाइन, अट्ठाईस इंटू में नौ हो गया आपका दो सौ बावन, तो ये हो गया two five two zero. Clear? दूसरा मेथड वे टू, आप अभी तुरंत समझ जाओगे कि वे वन वे टू बिल्कुल हूबहू एक ही है। क्या 20% की बढ़त, तो 20% का मतलब कितना होता है वन बाई फाइव, यानी कि उसके जो वर्किंग आवर्स हैं वो 5 से कितने हो गए, 6 हो गए। और वहीं जो उसके, सॉरी वर्किंग आवर नहीं, उसके आवरली वेजेस 5 से 6 हो गए और वर्किंग आवर जो है वो डिक्रीज हो गए 25%। 25% का मतलब होता है वन बाई फोर, तो वो 4 से हो गए 3। समझ रहे हो? ठीक है। अब हमने क्या किया, अब आप यहां पर देखो, अगर मैं आपसे बोलूं कि ये मैं क्या कर रहा हूं, 5 और 4 को गुणा कर रहा हूं तो ये 20 आ गया और छह तिया अट्ठारह आ गया और यहां पर ये और कट जाएगा तो 10 से 9 आ गया। मतलब पुरानी सैलरी अगर 10 थी, अगर पुरानी सैलरी 10 थी तो नई सैलरी कितनी हो गई, 9 हो गई, 10 से 9 हो गई। आप यहां पर देखो, अभी आप इसको भूल जाओ, ये हम और क्या कर रहे हैं, this is what 120 by hundred और क्या है, 5 से 6 ही है, 5 से 6, ये कितना है 4 से 3, तो वही तो आ रहा है, 10 से 9 हो गया। अब मैं उसी को ऐसे कर रहा हूं कि भाई ये पूरा सॉल्व करके मैंने निकाल लिया, this is nine by ten, ये क्या है 10 से 9, तो नाइन बाई टेन, तो वही चीज हो जाएगी, वही सेम वैल्यू आ गई। तो बस अब यहाँ पर ऐसे कर देते कि 2800 जो है वो 10 की वैल्यू है तो 9 की बताओ। तो अगर मैं आपको ये मेथड बता रहा हूं तो इसका मतलब ये और ये हूबहू एक है। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये हो गया way one way two. Sir एक मेथड नहीं बताया आपने कौन सा, तो आपने कहा सक्सेसिव, आ जाओ उस पर। अब इस बात को आप ही मेरे को बताओ, क्या मुझे ये वाला मेथड यूज करना चाहिए सक्सेसिव? आपको कहना चाहिए सर नहीं। मैं कहूँ क्यों भाई, तो आप बोलोगे देखो ऐसा है, यहाँ पर हमें percentage चेंज पता चलेगा, ये उसके लिए बढ़-, बढ़िया था कि प्रतिशत बदलाव कितना हुआ। अब मैं यहाँ पे मान लो पहले लिंक निकालूंगा प्रतिशत बदलाव इतना हुआ, फिर वहां पर से ये निकालूंगा कि जैसे यहाँ पर देख ही लें, twenty minus twenty five minus twenty into twenty five upon hundred, ठीक है, तो 25 से गया 4 बार, 4 से गए 5 बार, तो यानी ये आ गया 10%, माइनस का 10%, यानी कि 10% की कमी हुई। तो अभी तो चलो ये बढ़िया दिख रहा है। याद है टाइप नंबर 4 में एक सवाल था जिसमें 0.8 या 0.4% आ रहा था, कुछ वो डिटेल में भी किया था। तो अगर ये percentage बेकार होता तो मैं इसको फिर से फ्रैक्शन में बदलता। आप डबल काम देखो, पहले सीधे मुझे फ्रैक्शन मिल रहा है, उस फ्रैक्शन से मैं percentage पहुंच रहा हूं और percentage से फिर मैं फ्रैक्शन पे दौड़ रहा हूं। फालतू की दौड़ा भागी है नहीं है। इसलिए ये सक्सेसिव वाला बेस्ट रहता है जब डेसिमल में ना हो और फ्रैक्शन में ना हो और हमसे नेट चेंज पूछे। क्या पूछे? कुल बदलाव, नेट चेंज, ठीक है, टोटल कितने percentage का बदलाव हुआ। जैसे यहां पर अब मैं एक ही मेथड यूज करवाऊंगा, ठीक है, जिनको समझते जा रहा हो पक्की पक्की बात है सर समझ में आ रहा है, वो थोड़ा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। आ जाइए। Radius of a cylinder is increased by 20% and its height is decreased by 50%. Find percentage change in lateral surface area. अरे एरिया दिख गया ना, तो एरिया का मतलब स्क्वायर तो इन्हीं दोनों पे होगा। अब फॉर्मूला की डेप्थ में क्या जाए, वैसे फॉर्मूला होता है सिलेंडर है तो टू पाई आर एच, तो इसको तो देखना नहीं है क्योंकि ये कांस्टेंट है, इससे फर्क नहीं पड़ेगा, आर और एच को देखना है। रेडियस, अब अगर फिर वही ना रेशियो वाला मेथड भी डिस्कस हो जाएगा, है ना, रेशियो वाला कर लेंगे तो 20 माइनस फिफ्टी हम तो ऐसे ही करेंगे, 20 माइनस फिफ्टी हो गया माइनस का 30, अब ये, ये हो गया फिर, अ, एक्स वाई अपॉन हंड्रेड, तो 20 इंटू में 50 डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो 50 से गए कितनी बार, दो बार, दो से गए कितनी बार, 10 बार, तो कितना आ गया माइनस का 40, यानी कि हमारा एरिया जो है वो 40% से कम हो जाएगा। क्लियर है? हाँ, दूसरा वाला देख लेंगे, दूसरा वाला खुद देख लेंगे।